दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Target Adda Study YouTube channel पर। Daily most important current affairs के साथ अन्य किसी भी तरह के स्टडी वीडियोस या एग्जाम रिलेटेड बेस्ट एनालिसिस के लिए आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों, अभी आप चैनल पर नए हैं या आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe जरूर कर लें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आगे की अपडेट्स लगातार मिलती रहें। दोस्तों, अब आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ टेलीग्राम पर, जहां आपको डेली शाम को क्विज के माध्यम से Current Affairs की टेस्ट सीरीज दी जाती है। दोस्तों, आज है 3 मार्च 2022 और हम आपके लिए लेकर आए हैं आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs, जो आगामी किसी भी एग्जाम, एसएससी, बैंक, रेलवे या अन्य किसी भी स्टेट एग्जाम के लिए बेहद ही इम्पॉर्टेंट है। दोस्तों, तो वीडियो को लंबा किए बिना चलते हैं सीधे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ। तो दोस्तों, ये रहा आज का पहला प्रश्न। निम्न में से कौन सा कैरेबियाई द्वीप हाल ही में ब्रिटेन से अलग होकर पचपनवां गणतंत्र देश बन गया है, जिसकी गवर्नर जनरल सैंड्रा मेसन देश की राष्ट्रपति बन गई हैं? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए चेक, option B Barbados, option C the Bahamas और ऑप्शन डी जमैका। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है option B Barbados. Barbados Britain से अलग होकर पचपनवां गणतंत्र देश बना है। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। कैरेबियाई द्वीप बारबाडोस हाल ही में ब्रिटेन से अलग होकर पचपनवां गणतंत्र देश बन गया है। दोस्तों, इसके गवर्नर जनरल सैंड्रा मेसन देश की राष्ट्रपति बन गई हैं। यह गवर्नर की नियुक्ति क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय द्वारा की गई थी। दोस्तों, हाल ही में एक समारोह के दौरान क्वीन का प्रतिनिधित्व करने वाले रॉयल स्टैंडर्ड ध्वज को उतार दिया गया है। तो दोस्तों, चलते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस देश के मानव रहित सबमर्सिबल ने हाल ही में महासागर के नीचे तक विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का कीर्तिमान बनाया है? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, option A Japan, option B चीन, ऑप्शन सी अमेरिका या ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी चीन। चीन देश के मानव रहित सबमर्सिबल ने हाल ही में महासागर के नीचे तक विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का कीर्तिमान अपने नाम किया है। तो दोस्तों, देख लेते हैं क्वेश्चन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। चीन के मानव रहित सबमर्सिबल ने हाल ही में महासागर के नीचे तक विश्व के सबसे गहरे बिंदु तक गोता लगाने का कीर्तिमान बनाया है। दोस्तों, चीन का मानव रहित सबमर्सिबल मरियाना ट्रेंच एविस में हाइदू वन चार बार दस हज़ार मीटर के नीचे गया। दोस्तों, यहाँ तक कि दस हज़ार नौ सौ सात मीटर समुद्र की गहराई तक पहुँच गया था। तो दोस्तों, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रोफेसर दीपक द्वारा हाल ही में बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित होने वाले कौन से भारतीय बन गए हैं? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए पहले, ऑप्शन बी दूसरे, ऑप्शन सी तीसरे और ऑप्शन डी चौथे। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए पहले। प्रोफेसर दीपक द्वारा हाल ही में बोल्ट्जमान पदक सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। भौतिक विज्ञान प्रोफेसर दीपक धर हाल ही में बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। दोस्तों, International Union of Pure and Applied Physics के सांख्यिकी भौतिकी पर आयोग सांख्यिकी भौतिकी के क्षेत्र में योगदान के लिए तीन वर्ष के लिए यह बोल्ट्जमान पदक दिया जाता है। दोस्तों, वर्तमान में professor Deepak Dhar Indian Institute of Science Education and Research Pune में एमेरिटस फैकल्टी हैं। तो दोस्तों, चलते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। 12 से 23 मई 2022 तक इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेल का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, option A Thailand, option B Indonesia, option C Malaysia और ऑप्शन डी वियतनाम। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी वियतनाम। 12 से तेरह तेईस मई 2022 तक इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेल का आयोजन वियतनाम देश में किया जाएगा। दोस्तों, देख लेते हैं क्वेश्चन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। 12 से 23 मई 2022 तक इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेल का आयोजन वियतनाम में किया जाएगा। दोस्तों, इन खेलों में 526 आयोजनों के साथ 40 खेल होंगे। दोस्तों, जिसमें लगभग 10,000 प्रतिभागी शामिल होंगे। इस इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेल का मोटो एक मजबूत दक्षिण पूर्व एशिया के लिए है। तो दोस्तों, चलते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ।
बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने किस राज्य में प्रोजेक्ट बैंक सखी लॉन्च किया है? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है option A Kerala, option B Odisha, option C Maharashtra और ऑप्शन डी पंजाब। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है option B Odisha. Bank of Maharashtra ने ओडिशा राज्य में प्रोजेक्ट बैंक सखी लॉन्च किया गया है। दोस्तों, वीडियो को एक बार लाइक शेयर ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, देख लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। महाग्राम और Sunivesh India finance services private limited के सहयोग से हाल ही में बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने ऑनलाइन बैंक खाता खोलने के लिए उड़ीसा में प्रोजेक्ट बैंक सखी लॉन्च किया है। दोस्तों, जिसमें अभी उड़ीसा में बैंक खाते खोलने के लिए लोगों को घर घर और परेशानी मुक्त पहुंच सेवा मिलेगी। तो दोस्तों, चलते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। यूजीसी ने हाल ही में किस प्रोफेसर को राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद बेंगलुरु की कार्यकारी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है option A Jagdish Kumar, option B Bhushan Patwardhan, option C Sanjeev Mehta और ऑप्शन डी अजय सिंह। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है option B Bhushan Patwardhan. UGC ने हाल ही में भूषण पटवर्धन को राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद बेंगलुरु की कार्यकारी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है। तो दोस्तों, क्वेश्चन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। विद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने हाल ही में अनुसंधान वैज्ञानिक प्रोफेसर भूषण पटवर्धन को राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद बेंगलुरु का कार्यकारी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है। दोस्तों, वह वर्तमान में आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा नामित एक राष्ट्रीय शोध प्रोफेसर हैं। तो दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस कंपनी ने हाल ही में भारत में प्ले पास सब्सक्रिप्शन सर्विस शुरू करने की घोषणा की है? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है option A Facebook, option B Microsoft, option C Twitter और ऑप्शन डी गूगल। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी गूगल। गूगल ने ही हाल ही में भारत में प्ले पास सब्सक्रिप्शन सर्विस शुरू करने की घोषणा की है। तो दोस्तों, देख लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या हैं।
गूगल कंपनी ने हाल ही में भारत में एंड्रॉयड डिवाइस यूजरों को विज्ञापनों, इन ऐप खरीदारी और अग्रिम भुगतान के बिना एक हज़ार से अधिक एप्लीकेशन और गेम पर पहुंच देने वाली प्ले पास सब्सक्रिप्शन सर्विस शुरू करने की घोषणा की है। दोस्तों, ये अभी नब्बे देशों में उपलब्ध है। तो दोस्तों, वीडियो को एक बार लाइक शेयर जरूर कर दें। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत और बेल्जियम के बीच हाल ही में राजनयिक संबंधों के कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए पचपन वर्ष, ऑप्शन बी पैंसठ वर्ष, ऑप्शन सी पचहत्तर वर्ष और ऑप्शन डी पचासी वर्ष। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी पचहत्तर वर्ष। हाल ही में भारत और बेल्जियम के बीच राजनयिक संबंधों के पचहत्तर वर्ष पूरे हो गए हैं। तो दोस्तों, देख लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़ी कुछ जानकारियाँ। भारत और बेल्जियम के बीच हाल ही में राजनयिक संबंधों के पचहत्तर वर्ष पूरे हो गए हैं। दोस्तों, इस उपलक्ष्य में एक विशेष लोगों का अनावरण किया गया है। इन लोगों को भारत में बेल्जियम के राजदूत फ्रैंकोइस डेल्हे और विदेश मंत्रालय के यूरोप वेस्ट डिवीजन के संयुक्त सचिव और प्रमुख संदीप चक्रवर्ती द्वारा जारी किया गया है। तो दोस्तों, चलते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में भारतीय सेना ने अपने कर्मियों के सूचनाओं को लीक होने से रोकने के लिए कितने ऐप्स पर बैन लगा दिए हैं? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, option A 59, option B 69, option C 79 और ऑप्शन डी 89। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी 89। हाल ही में भारतीय सेना ने अपने अधिकारियों की डाटा को लीक होने से बचाने के लिए 89 ऐप्स पर बैन लगा दिया है। तो दोस्तों, देख लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या हैं। भारतीय सेना ने हाल ही में अपने कर्मियों के सूचनाओं को लीक होने से रोकने के लिए नवासी ऐप्स पर बैन लगा दिया है। दोस्तों, साथ ही साथ अधिकारियों और कर्मचारियों को बैन में शामिल सभी ऐप को तुरंत अपने स्मार्टफोन से हटाने का आदेश दिया गया है। दोस्तों, इन नवासी ऐप्स में डेली हंट न्यूज ऐप के साथ टिंडर काउच सर्फिंग और डेटिंग ऐप्स और पबजी भी शामिल हैं। तो दोस्तों, चलते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस वर्ष लागू किए गए अफस्पा कानून को असम में फिर से छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? तो दोस्तों, इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए 1990, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बानवे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पंचानवे और ऑप्शन डी उन्नीस सौ अठानवे। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए उन्नीस सौ नब्बे। उन्नीस सौ नब्बे में ही अफस्पा कानून आया था, जो असम में फिर से छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तों, देख लेते हैं क्वेश्चन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। वर्ष 1990 में लागू किए गए अफस्पा कानून को हाल ही में छः महीने के लिए असम में फिर से बढ़ा दिया गया है। पिछले छः महीने में असम में कानून व्यवस्था की स्थिति की समीक्षा करने के बाद राज्य सरकार ने छः महीने के लिए असम को अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया है। दोस्तों, इस कानून के तहत सशस्त्र बल बिना किसी वारंट के किसी भी घर की तलाशी ले सकते हैं तथा इसके लिए ज़रूरी बल का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये रहे आज के कुछ most important current affairs. Daily इसी तरह के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के लिए आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like Share जरूर कर दें। दोस्तों, कल फिर मिलेंगे कुछ नए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।